नमस्कार मैं हूँ विज्वा और आप देख रही है फिल्मी बीट वरुन धवन और राजकुमार राउ से जुड़ी एक नई खबर आप सब के सामने आ रही है क्या स्त्री के सीक्वल में राजकुमार राउ को रिप्लेस करेंगे वरुन धवन क्या है पूरी खबर? आईए आपको बताते हैं राजकुमार राउ और शद्धा कपूर के फिल्म स्त्री ने बीते साल बॉक्स ओफिस पर धमाल मचा दिया था हॉरर कॉमेडी फिल्म ने उमीद से ज्यादा अच्छा प्रदर्शन किया था इसके बाद से ही फिल्म के सीक्वल की चर्चा है लेकिन अब खबरें आ रही है कि फिल्म का सीक्वल तो बनेगा लेकिन इसमें राजकुमार राउ की जगव वरुन धवन नजर आएंगे रिपोर्ट्स के मताबिक फिल्म में राजकुमार राओ की जगव वरुन धवन को मेकर्स जगे देने की तयारी कर रही है स्थ्री फिल्म में लीड एक्टर शद्धा कपूर और राजकुमार राओ पंकच त्रिपाधी ने काम किया था फिल्म के कहानी और कलाकारों की आक्टिंग दोनों ही काफी पसंद किये गए थे फिल्म के कई डायलाउग सुपर डुपर हिटर है अब फैंस इसके सीक्वल का इंतिजार कर रही है तो आको बता दे रिपोर्ट्स के मताबिक वरुन से फिल्म निर्माताओं ने कई बार मुलाकात की है लेकिन मेकर्स वरुन धवन और राजकुमार दोनों को लेकर फाइनल नहीं कर पाए है दरसल इन दुनों वरुन हर एक जॉनर पर काम करना चाहते हैं क्योंकि वो हर एक फिल्म के साथ अपने फैंस को कुछ नया देना चाहते हैं वरुन धवन निदेशक अभिशेक वोवन की फिल्म कलंक में नजर आने वाली है इस फिल्म में वरुन की जोड़ी एक बार फिर से आलिया भट के साथ नजर आ रही है कलंक के लावा वरुन के हाथ में स्ट्रीट डैंसर फिल्म का प्रोजेक्ट भी है इसमें उनके साथ शुद्धा कपूर नजर आने वाली है हाली में कलंक का ट्रीलर लॉंच हुआ जहां पर बहुत ही शांदार नजर आए वरुन धवन और अब एक बार फिर वरुन से जुड़ी एक नई खबर सामने आ रही है और वो ये कि राजकुमार राओ को रिप्लेस कर सकते हैं वरुन धवन फिल्म स्त्री में देखते हैं क्या होती है आगे की अपडेट फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही